काम किया जा रहा है। और इतना ही नहीं तो प्रधानमंत्री जी, अभी माननीय रविशंकर जी ने जो बताया कि बिहार के सभी पंचायतों तक ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क पहुंच चुका है और बिहार के सभी पैंतालीस हजार गांवों तक इंटरनेट की सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। अब गांव के लोगों को भी सस्ते दर पर इंटरनेट का लाभ मिल सकेगा। आदरणीय प्रधानमंत्री जी, जब केंद्र राज्य दोनों मिल जाता है तो किस तरह का परिवर्तन आता है। ये पहला मौका बिहार के अंदर जब केंद्र राज्य दोनों में कोई टकराहट नहीं है, श्रेय लेने की होड़ नहीं है, केंद्र राज्य मिलकर काम कर रहा है। मुझे आज भी याद है कि डॉक्टर जगन्नाथ मिश्रा कांग्रेस से इसलिए अलग हो गए क्योंकि उन्होंने केंद्र पर सौतेलेपन का व्यवहार का आरोप लगाया था। आज केंद्र राज्य दोनों मिलकर काम कर रहा है, उसी का परिणाम है कि बिहार के हर घर में शौचालय है, हर गरीब के पास गैस कनेक्शन है, हर घर में पाइप्ड वाटर सप्लाई है, हर घर में बिजली है, हर सौ से ज्यादा की आबादी के गांव को पक्की सड़क से जोड़ा जा रहा है, हर गांव को पक्की नली गली से जोड़ा जा रहा है, हर गरीब का पक्का घर बन रहा है, पांच लाख तक का स्वास्थ्य सुविधा लोगों को दी जा रही है और अब हर गरीब के घर तक इंटरनेट की सुविधा और पहुंच सकेगी। आदरणीय प्रधानमंत्री जी, आज के इस अवसर पर मैं एक और बात का उल्लेख करना चाहूंगा, क्योंकि सारे बिहार के लोग मर्माहत हैं। राज्यसभा के उपसभापति श्री हरवंश जी का बिहार और देश में बहुत सम्मानपूर्ण उनका जीवन रहा है कि लेकिन कल राज्यसभा में उनके साथ जो अमर्यादित घटना हुई है उसने पूरे बिहार की अस्मिता को ठेस पहुंचाई है। विपक्ष ने कल लोकतंत्र के मंदिर में जिस तरह का अमर्यादित बर्ताव व्यवहार किया है वो बेहद निंदनीय है। मैं इतना ही कहना चाहूंगा कि विपक्ष के अपमानजनक बर्ताव का बिहार की जनता करारा जवाब देगी। तो आदरणीय प्रधानमंत्री जी, फिर से एक बार आज उस पीएम पैकेज को क्रियान्वित करने के लिए, उसका शिलान्यास करने के लिए मैं।
देश के किसानों को मैं आज जब बिहार के लोगों से बात कर रहा हूं, उस समय पूरे हिंदुस्तान के किसानों को भी और भारत के उज्जवल भविष्य के लिए जो आशावान लोग हैं, उन सब के लिए भी बहुत बहुत बधाई देता हूं। ये सुधार 21वीं सदी के भारत की जरूरत है। साथियों, हमारे देश में अब तक उपज और बिक्री की जो व्यवस्था चली आ रही थी, जो कानून थे, उसने किसानों के हाथ पांव बांधे हुए थे।
इन कानूनों की आड़ में देश में ऐसे ताकतवर गिरोह पैदा हो गए थे जो किसानों की मजबूरी का फायदा उठा रहे थे। आखिर ये कब तक चलता रहता? और इसलिए इस व्यवस्था में बदलाव करना आवश्यक था और ये बदलाव हमारी सरकार ने करके दिखाया है। नए कृषि सुधारों ने देश के हर किसान को ये आजादी दी है कि वो किसी को भी कहीं पर भी अपनी फसल, अपने फल सब्जियां अपनी शर्तों पर बेच सकता है। अब उसे अपने क्षेत्र की मंडी के अलावा भी कई और विकल्प मिल गए हैं। अब उसे अगर मंडी में ज्यादा लाभ मिलेगा तो वहां मंडी में जाकर अपनी फसल बेचेगा। मंडी के अलावा कहीं और से ज्यादा पैसा मिलता है, ज्यादा लाभ मिलता है तो वहां जाकर के बेचेगा। उसकी सारे बंधनों से मुक्ति दिलाने के कारण ये संभव होगा। कई जगह ये भी सवाल उठाया जा रहा है कि अब कृषि मंडियों का क्या होगा? क्या कृषि मंडियां बंद हो जाएगी? क्या वहां पर खरीद बंद हो जाएगी? जी नहीं, ऐसा कतई नहीं होगा। और मैं यहां स्पष्ट कर देना चाहता हूं कि ये कानून, ये बदलाव कृषि मंडियों के खिलाफ नहीं।